प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा छः विषय भूगोल अध्याय तीन पृथ्वी की गतियाँ का कार्यपुस्तिका का कार्य करेंगे। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्यारे विद्यार्थियों, आप मेरे चैनल Navjal Education Silarpur को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करें। अगर आप सब ये करोगे तो हमें उससे मोटिवेशन ऊर्जा मिलेगी और हम आपके लिए और लगातार वीडियो बनाते रहेंगे। एक चित्र दिखाया गया है अक्ष का, ये एक लट्टू दिखाया गया है। पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती है। यह अक्ष काल्पनिक है जो उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव पर होकर गुजरता है। यह अक्ष सीधा न होकर झुका हुआ है, जिसका कोण साढ़े छियासठ डिग्री का है। पृथ्वी के इस अक्ष पर पश्चिम से पूर्व तक घूमती है। इस अक्ष पर पृथ्वी पृथ्वी का अपने अक्ष पर इस प्रकार घूमना घूर्णन कहलाता है। पृथ्वी की इसी गति से दिन और रात बनते हैं। ऊपर दिए गए चित्र में लट्टू और पृथ्वी के अक्ष को पहचानो और बताओ कि दोनों में क्या अंतर है। पृथ्वी का अक्ष काल्पनिक रेखा है जो इसके कक्षीय सतह से साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है, जबकि लट्टू का अक्ष वास्तविक है। अपने साथियों के साथ चर्चा करके कोई एक ऐसा उदाहरण लिखो जिससे हम पृथ्वी की घूर्णन गति को समझ सकते हैं। पृथ्वी को दर्शाने के लिए एक गेंद तथा सूर्य को दर्शाने के लिए एक मोमबत्ती लेंगे। गेंद के घूर्णन, गेंद को घूर्णन कराते हुए सूर्य की परिक्रमा कराते हैं।
अब क्रियाकलाप दो है और इसमें ये प्रश्न है, पृथ्वी पूरा समय सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, फिर भी हम सूर्य को हर समय नहीं देख पाते क्योंकि पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमने से उसका कुछ हिस्सा सूर्य के दूसरी ओर रहता है। दिन रात होने का कारण पृथ्वी का की अपने अक्ष पर गति की वजह से दिन रात होते हैं। जब पृथ्वी का एक हिस्सा सूर्य के सामने होता है तो उसके पीछे के दूसरे हिस्से में रात होगी, क्योंकि उस हिस्से के ऊपर सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ता, इसलिए रात होती है। दिन व रात होते हैं, चौबीस घंटे के होते हैं, बारह घंटे का दिन और बारह घंटे की रात। हमारे यहाँ बारह घंटे का दिन व बारह घंटे की रात होती है, हमेशा होती है। पूरी दुनिया में सभी जगहों पर दिन होता है अलग अलग समय में। ये क्रियाकलाप तीन है। क्रियाकलाप तीन को करने के लिए ये एक बच्ची है, ये टॉर्च से ग्लोब के ऊपर लाइट मार रही है। अब देखिए ग्लोब के किस हिस्से पर मोमबत्ती का प्रकाश पड़ेगा, जो हिस्सा ग्लोब के सामने है उस हिस्से पर प्रकाश पड़ेगा। ग्लोब के किस हिस्से पर अंधेरा रहेगा, जो हिस्सा मोमबत्ती की दूसरी ओर है उस हिस्से पर अंधेरा रहेगा। अब धीरे धीरे ग्लोब को घुमाओ, क्या हुआ? जिस हिस्से पर प्रकाश मिल रहा था वह अंधेरे में जाने लगता है। बताओ ग्लोब पर किस हिस्से में दिन होगा, जो हिस्सा मोमबत्ती की ओर है या मोमबत्ती के सामने है? बताओ ग्लोब के किस हिस्से में रात होगी, जो हिस्सा मोमबत्ती की दूसरी ओर है। ऊपर की गतिविधि को हम आगे बढ़ाएँगे। तुम मोमबत्ती वाले टेबल के चारों ओर चाक से घेरा बना दो। अपने एक साथी से कहो कि वह ग्लोब वाली टेबल को मोमबत्ती के चारों ओर घेरे को धीरे धीरे सरकाए। तो तुमने क्या अवलोकन किया? यह सूर्य के चारों ओर घूर्णन गति के साथ परिक्रमण गति को भी दिखाता है।
ये चित्र दिखाया गया है। इस ऊपर दिए गए चित्र में पृथ्वी की कौन सी गति दिखाई गई है? परिभ्रमण गति दिखाई गई है। ऊपर दिए गए चित्र में चारों स्थितियों में भूमध्य रेखा को दर्शाओ, इसमें दर्शा दिया गया है चित्र में। ऊपर दिए गए चित्र में चारों स्थितियों में उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को दर्शाओ, ये हमने इस चित्र में दर्शा दिया है। ऊपर दिए गए चारों स्थितियों में दिन रात को दर्शाओ, ये भी हमने चित्र में दर्शा दिया है। ये आपको देखना है, उचित मिलान करना है। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन कहलाता है। पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में घूमना परिक्रमण कहलाता है। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन रात को विभाजित करता है उसको प्रदीप वृत्त कहते हैं। ध्रुवों के पास किरणें तिरछी पड़ने से तापमान कम होता है। पृथ्वी की कितनी गतियां? पृथ्वी की दो गतियां हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने कोण पर झुकी हुई है? साढ़े छियासठ डिग्री के कोण पर झुकी हुई है। ऋतु परिवर्तन का क्या कारण है? पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव।